नमस्कार दोस्तों, Pranav's mom में आप सभी का स्वागत है और आज हम बनाने वाले हैं हमारे बचपन की चटपटी सी imli candy की recipe, जिन्हें देखकर आपके भी मुंह में बहुत I am sure कि पानी आ ही गया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे बचपन वाली imli candy की recipe जो सभी की फेवरेट है। तो I am sure आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करेंगे और बहुत ही इजी recipe है, सो एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर के। तो imli candy बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है इमली, जिसके मैंने जो बीज हैं उन्हें निकाल कर अलग कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पे कुछ खजूर के मैंने पीसेस लिए हैं, जिनके भी बीजों को मैंने निकाल कर अलग कर दिया है। तो इन दोनों को एक बाउल में रखकर हम गर्म पानी में हाफ एन आवर के लिए जो है सोक कर देंगे, ताकि जो ये हल्के से जो है नरम हो जाए। तो गर्म पानी में यहाँ पे ऐड कर देती हूँ और इन्हें मैं अच्छे से गला देती हूँ आधे घंटे के लिए। तो हाफ एन आवर हो चुका है, देखिए ये अच्छे से मिक्स मतलब जो है गल चुके हैं, नरम पड़ चुके हैं। तो अब ये आगे की प्रोसेस के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इन्हें एक ग्राइंडर जार में मैंने शिफ्ट करके ग्राइंड कर लिया है। बिल्कुल बारीक सा फाइन सा पेस्ट मैंने इनका बनाकर तैयार कर लिया है। तो देखिए इस तरीके से हमारा जो बढ़िया पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम जो है छान लेते हैं। तो एक छन्नी ली है मैंने और उसमें इसको मैं ट्रांसफ़र कर देती हूँ और इसे चम्मच की सहायता से हम जो है छान लेंगे। छानने से ये होता है कि सारे जो इसके रेशे वगैरह जो एक्स्ट्रा रहते हैं वो सब कुछ अलग हो जाते हैं। तो बाद में इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा लगता है। इसके इसे खाने से हमारे मुंह में रेशे नहीं आते हैं, इसीलिए छानना जो है वो ज़रूरी होता है। तो बढ़िया हमारा पेस्ट बन गया है। गैस पे रख दी हमने कढ़ाई, जिसे मीडियम फ्लेम पर हमने रखा है। और अब जो पेस्ट हमने तैयार किया था उसे कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम पर ही जो है हमें इस पूरी recipe को बना लेना है। तो यहाँ पे हम जो है गुड़ ऐड कर देते हैं। गुड़ आप अपनी मिठास के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। यदि आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो गुड़ कम ही ऐड कीजिएगा और ज़्यादा खटाई पसंद ना करते हो तो थोड़ा सा गुड़ की क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। तो इसको मेल्ट होने तक के लिए हम इसी तरह पका लेते हैं। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। जैसे सबसे पहले लिया है मैंने एक चम्मच काला नमक, उसके बाद लाल मिर्च पाउडर लिया है, उसके बाद जीरा पाउडर लिया है जिसे मैंने रोस्ट किया हुआ था, उसके बाद धनिया पाउडर लिया है, उसके बाद हींग ले ली है जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट जो है हमारी candy में आता है। अब यहाँ पर आपने एक चम्मच जो है घी भी डाल देना है। तो थोड़ा सा घी का यूज़ मैंने किया है यहाँ पर, आप भी इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा।
तो इसे हमें यूं ही 15 से 20 मिनट तक अच्छे से पका लेना है ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल इस तरीके की हो जाए। तो 15 से 20 मिनट पकने के बाद जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो अच्छी सी इस तरीके से हो जाती है। और यहाँ पर एक बात मैं बताना चाहती हूँ कि मिर्ची का उपयोग यदि आपको न करना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए हमने इसको अच्छे से पका लिया है, पककर बिल्कुल तैयार है। तो अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे ठंडा कर लेते हैं। तो ठंडी हो चुकी है, अब हम इसमें जो है इसको पैक कर लेते हैं। तो पैक होने के बाद बिल्कुल ये कैंडी के फॉर्म में इस तरीके से आने लगती है। देखिए बहुत ही बढ़िया जो है हमारी कैंडी लग रही है। और इन्हें हमने कुछ को आइसक्रीम स्टिक में लगाया है, जैसे कि मार्केट में अवेलेबल होती है, और कुछ को हम इस तरीके से जो है पॉली में जो है रैप कर रहे हैं, बिल्कुल चॉकलेट वाला toffee वाला लुक देने के लिए, जिससे और भी सुंदर लग रही है। तो ये थी हमारी चॉकलेट imli candy की recipe. तो यदि आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस न हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Stay safe, stay healthy and keep watching. Bye bye.